26 जुलाई यानी विजय दिवस कारगिल के शहीदों को नमन करने का दिन कारगिल विजय को 25 साल पूरे हो रहे हैं और इस मौके पार हम आपको बता रहे हैं वो शौरे गाता जिस पर हिंद को नास है कैसे टाइगर हिल तो रोलिंग पर फिर से कबजा किया गया कैसे कैप्टन विक्रम बत्रा और कैप्टन अनुस समेथ देश के 527 वीरों ने देश के लिए अपनी जान कुर्बान कर दी नियूज 18 के टीम पहुँची कारगिल के उनी चोटियों के करीब जहां बहा था भारत माता के सपूतों का लखू देखिए कारगिल से शहीदों के नाम ये रिपोर्ट हो देखिए कि अधर इसफ़को में द्राष्वे हूं और ठीक तागर हील के समय हो में साथ में एक ऐसे उद्धा है, ऐसे एभीरो है, तो 25 साल पहले जिसको सोच कर भी वोई भी इसको रॉंते कड़े हो जाते हैं, इसको आप कैसे लेखते हैं, जहां तक लड़ाई की बात है, यहां आने पर ऐसा दगता है कि वो तो पुरानी याद हैं, उपिर प्राजा हो गई 26 जुलाई यानी शौरिक का थे, 26 जुलाई यानी पराक्रम का थे, 26 जुलाई यानी वलिदान का थे, 1999 में पाकस्तानी सेना को खदेड़ते हुए, भारती जवानों ने करगिल में विजय पता का फ्हराई थी 1999 में पाकस्तानी सेना को खदेड़ते हुए, भारती जवानों ने करगिल में विजय पता का फ्हराई थी देश करगिल विजय के 25 साल पूरे कर रहा है, तो न्यूज 18 पहुचा है उसी टाइगर हिल पर, जहां लड़ी गई थी सबसे बड़ी ज़क्त आज हम आपको दिखाएंगे, टाइगर हिल से सबसे बड़ी ग्राउंड रिपोर्ट तो मैं पहुचा हूँ, टाइगर हिल के पास, टाइगर हिल जहां पर पाकिस्तानी सेना के जवानों को और इसके साथ साथ उस पैटियों को भारती सेना ने जवाब दिया था साल 2019 में, यानि कि ठीक 25 साल पहले, और इस वक्त में मैं देखाना चाहूंगा, यह हमारे पीछे ठीक टाइगर हिल जो है वो देख सकते हैं, जो तक्रीवन 18,000 फिट की उचाही पर है, और जिस तरह से टाइगर हिल की अगर बात करें तो टाइगर हिल पर जिस तरह से तिरं जंगा लहरा दिया था, और यह वो पल था जब पाकिस्तान के धोके को करारा जवाब मिला था, और खतरनाक जंग में कई भातिये, जो जवान जो हैं, वो भी आपने जो सुप्रीम जो कहा जा सकता है, शहादत दिये थे, लेकिन इस मामले में पूरे पूरे ओपेशन्स में पाकिस्तान को अच्छा खासा जवाब दिया गया था, देश करगिल दिवस का जिस तरह से सिल्वर जोबी मना रहा है, यानि कि 25 साल पूरे कर रहे हैं, और जिस तरह से अगर बात करें तो चार जुलाई साल 1999 में भाकिसेरा के बागों ने, अगर हिल पर जिस तरह से पाकिस प्धान मंत्री थे, अटल वियारी वाश पे, उन्होंने इस मामने पे विजय दिवस की उस वक्त में घोशना किया थे, और अगर बात करें, टाइगर हिल के साथ साथ दूसरे अन्य दूसरे टॉप के अगर बात करें, ठीक पास में, बत्रा टॉप है, और इसके साथ साथ अन्य जो चोड़ी की बात करें, यहां पर जिससे पाकिस्तानी सेना और उसके घुसपटियों ने यहां पर कबजा किया था, उसके जो सबसे पहली मंसा थी, ठीक यहां पर देखाना चाहूंगा, नीचे नेशनल हाइवे है, नेशनल हाइवे 1D जिसे के नाम से बारा जाता है, वंडी पर सबसे पहला कबजा करना चाते हैं, वो चाते थे, अगर इस नेशनल हाइवे 1-D बार कर लिया जाएगा, तो भारत को इस टाइगर हिल के इलाके से काटा जा सकता है, और तक्रीबन 25 किलो मेटर का जो फासला है, उस पर कबजा किया जा सकता है, तो 25 किलो मेट में तीन और चार जुलाई की दर्मियानी रात भारती सेना ने टाइगर हिल पर हमला बोल दिया था चार जुलाई 1999 की सुभा भारतिय सेना की तीन रिजिमेंट सिंक, 18 ग्रिनेडियर्स और नागा ने ताइगर हिल पर पाकस्तान के नॉर्डन लाइट इंफेंट्री को धूल चटा दी बारा घंटे तक चली सपर दस्त लड़ाई के बाद हिंदुस्तान ने फिर से टाइगर हिल पर कपसा कर दिया इस मावले की जानकारी जब भारतिय सेना की जवानों को लगी उसके बाद इस मावले पर ऑपरेशन प्रारंब किया गया और जिस ते भारतिय जवान के व Jacob of juegos की जो झाए इस पूरे इलाके और बोफोर्स की तोख जवाब जो बाखिस्सानником गोडिया गया धु alguien इस यहां पर कुछ अच्छी भासी आवादी आंए पर उस वक्त के तातकारिन भानमंत्री अटल विहरीवाशपए दोस्ती का हाथ बहाते ये पाकिस्तार पहुचे थे लेकिन भारत को मिली थी जिस तरह से भारत के सीने पर एक तरह से कहा जा सकता है कि पीट पीछे उनके चाकूग हो पा गया था दोस्ती का जो रिस्ता है जो भार अपने का काम किया था और भारत मिठाईया और तमाम अपने को लेकर पाखिस्तान पहुंचा था तो दूसरी तरफ उस वक्त में परवेज मुसर्प के नित्रित्व में इसी कार्जिल हिल और इसके असासत आसपास के चोड़ियों पर कब्जा करने की एक कोशित की जारी थी जसका जवाब भारतिय सेना के जवानों ने दिया और पच्ची साल के बाद जवाज हम विजयो दिवस के तोर पर रज़त जेलती के तोर पर इस कारक्यम को मना रहे हैं तो कहने कहा जा सकता है कि भारतिय आन, बान, और शान को और बहत मजबूती से यहां पर हम लोग रख चार जुलाई 1999 को उधर सूरज उग रहा था इधर भारतिय सेना के शिरो ने ताइकर हिल पर तेरंगा लहरा दिया था पाकस्तान की कारगिल में करारी हार हो रही थी ताइकर हिल पर कबसा करने में सुबेदार मेजर योकेंत्र ग्यादव का एहम योगदान था दुश्मनों से लड़ते हुए उन्हें 15 गोलियां लगी थी लेकिन खायल हुने के बावजूद उन्होंने बाकस्तानी सेना की तरफ ग्रिनेट भेका इससे बाकस्तानी सेना डर गई और ताइकर हिल पर भारतिय जबानों ने कबसा कर लिया ताइकर हिल की तरह ही तोलो लिंग की जंग भी इस पूरे ओपरेशन में बड़ा टर्निंग पॉइंट साबित हुई तोलो लिंग की जी इस स्ट्रेडिजिक रूप से एहम थी क्योंकि पाकस्तानी सेना एनच वन पर नजर रख रही थी जिससे भारतिय सेना शिनगर से लेह तक रसत पहुचा रही थी अठारा ग्रेडेनियर्स को तोलो लिंग पर फिर से कबसा करने का काम स्वापा गया था अठारा ग्रेडेडियर्स ने प्रेडेडियर्स खुशाल सिंध हकों के नित्रित्वा में आपरेशन शुरू किया दुश्मन पहाड पर था जिसके कारण ग्रेडेडियर्स भारी नुकसान हुआ तोलो लिंग पर कबसा करने की कोशिश में 18 ग्रेडेडियर्स के 25 जवान शहीद हो गए लेकिन आखिरकार 18 ग्रेडेडियर्स के जवानों ने तोलो लिंग पर तिरंगा लहरा ही दिया इस संगर्ष में लेटिनेंट करनल विश्वनाथन पूरी तरह खायल हुए और ब्रिगेडियर्स खुशाल ठाकूर की कोद में वीर गटी को प्राप्त हुए सर, 25 साल के बाद फिर आज हम चर्चा कर रहे हैं उन दिरों की जो 25 साल पहले जिसको सोच कर भी कोई भी इसके रॉंग के खड़े हो जाते हैं इसको आप कैसे देखते हैं पहले तो मैं यह कहना चाहूंगा मैं हीरो नहीं हूं हीरो तो वह हैं जो 527 वीरियोदा जो शहीद हुए हैं यह रोज उनके परिवार हैं जिन्होंने भी मुश्कल जेली हैं और आज हम उनको 25 साल पर रंजनी देते हैं नमन करते हैं जहां तक लड़ाई की बात है यहां आने पर ऐसा लगता है कि वो जो पुरानी यादे हैं वो फिर ताजा हो गई और उन परिवारों से जिन्होंने खोया है उन से मिलके उनके बच्चे आज बड़े हो गए हैं हमारे साथ जो लड़ाई में लोग रहें आज वो इस कारेकरम में शामिल हैं लेकिन मेरी यूनिट ने जो दरास में जो तो महतरपुर और सामरिक दिश्टी से थी चाहे वो दोलो लिंग हो चाहे टाइगर हो उ कहां से लड़ाई स्टाट हुई उसको आप बताए उसके एकस्टाट करें कहां से स्टाट हुआ है जिसके बाद हम का अलाका आता है है और उसके बाद दो नूखिली चोटी आपको दिखती इस ओलो लिंग और 599 और ये नीचे के जो है दरास की तरथ इस तरह से आता है तो शुरू में बताया है कि यहां पर 5-6 पाकिस्तानी हो सकते हैं मुझाइदील से और यह जो अगर आपकी नज़र लाइज दे जाहूं यह तो इन दोनों चोटियों पर 18 गनेडियर्स को विजय पता का फैराने का एक मौका मिला और जिसके लिए 34 जो रण वांकुरें हैं 18 गनेडियर्स को पोने पड़े पहली चोटी तोलोली और सबसे उची चोटी टाइकर हिल पर विजय पता का फैराने का जिम्मा प्रिगेडियर खुशाल ठाकूर उनकी युनिट 18 गनेडियर्स को दिया गया था जिसे उन्होंने पूरा किया एतिहासिक अभ्यान के लिए 18 गनेडियर्स को 52 वीर्ता सम्मानू से नवाजा गया जो की एक रिकॉर्ड है हवल्दार योगिंद्र यादव को देश के सरोच वीरता सम्मान परमवीर चक्र से सम्मान इतिया गया इसके अलावा दो महविर चक्र, छे वीर चक्र, एक शौर चक्र, उनने सीरा पदक से नवाजा किया ब्रिगेडियर खुशाल ठाकुर को युद्ध सेवा बैटल से नवाजा किया सबसे पहले जो लड़ाई थी वो तोलो लिंकी थी और जितने भी यह उंची पाडियां हैं इनके उपर दुश्मन ने कभजा किया था क्योंकि सर्दियों में कुछ एक पोस्ट को हम छोड़ दिया करते थे और इस तरह पूरी कारगिल में तकरीवन 125 किलो मेटर पर उन्हों सब्सेयरों यह देखिए वहां शांति वारता करते करने गया थे अच्छी नियत से करने गया थे भारत कभी ने चाहता कि किसी इसके साथ यूद हो लेकिन पाकिस्तान ने बहुत बड़ा किया और यह दोख कर कर में हमेशा पीचे की जितनी वी अजादी बाद़ाई आभी आप देखें जिस तरह से आतंगबाद की गट्राय हो रही हैं वो हमेशा दोखा देता रहेगा और आपको पता है कि वहां का कंट्रोल जो हुआ मिल्टरी के हाथ में है। कराया था। कैप्टन विक्रम पत्रा ने इसी चोटी से कहा था कि दिल मांगे मों। इसके बाद कैप्टन विक्रम पत्रा 4875 को फतह करने के लिए आगे पड़ गए। पुरुसकार परमविर चक्र से सम्मानित किया गया। 26 जुलाई का दिन विजे दिवस के रूप में बना कर पूरा देश उन शहीदों को नमन कर रहा है। जिनोंने देश के लिए अपने प्राण योच्छावर होंगे। करगिल युद्द के दोरान राइफल में संजे कुमार खुन से लथपत थे। लेकिन वो लगातार पाकिस्तानी सैनिकों पर हमला करते रहे। उन्हें शौरे के लिए परंवीर चक्र से सम्मानित किया क्या। संजे कुमार से आप खुद सुनिए कारगिल विजे की कहानी। इस फक्त में बात करता हूँ एक ऐसे बहादुर सक्त से जिनको परंवीर चक्र से नवाजा गया हमारे साथ में संजे साब हैं। संजे साब 25 साल हो गया हैं विजे दिवस मना रहे हैं। लेकिन मैं आप से वो कहानी सुनना चाहता हूं कि कैसे हमारे देश के जवान उस जवान जगह तक पहुंचे और पाकिस्तानियों को यहां से भगाया गया था वो कहानी मैं सुनना चाहता हूं इसा है आप सिर्थ देख रहे हैं कि यह बाहड़ियां जो हैं बहुत सुखे पारह थे लेकिन इन पाहडरों पे अगर आप इसको बोलैंगा ना कि उपर तक पहुंचना कोई असा नहीं बैदे इन में कोई रास्ता नहीं था रास्ते के बाद इसमें जेसे आप बुपर पार करने के जो पर से फारिंग हो रही है और नीचे इसके बावजूद आप लोग उपर बढ़ते जा रहे थे तो किस तरह से मनुबल किस तरह से वो आपकी स्ट्रेजी वो काम आई और पाकिसानियों को भागना पड़ा इसलिए वरो कि जो हमारे कमंडर थे जो उनकी प्लानिंग है थी या उनके जो सोच विचार थे कैसे हम इस ओपरेशन को अंजाम तक पहुंचा सकते हैं कि प्लानिंगों की वाज़से ही फौज जो है अपने उस पड़ाओं तक पहुचवाई जैसा हो जहां पर दोस्कों के साथ लड़ने का मतर है और वहां भी जो प्लानिंग है जिसने की हैं जैसे कि किसी भी कम्पनी कमांडर ने प्लान किया कि मैं इस पौश को भूँगा ता मेरा इतना गजून्टी होगा ऐसे जाओंगा उससे अच्छा ही हो क्योंकि सबसे बढ़ा है कि लीडर जब कोई काम करता है सेना में तो उसका जो जवान है उसको पता है कि मेरा लीडर मेरे साथ है खिक है और मेरी जरूरत के टाइम पर या मुझे जो जरूरत होगी तो वो मेरे साथ होगा और मैं कुछ कर सकता हूँ उसका मनोमल बैसा बना रहे हैं अगर पाकिस्तान वालों की तरह अगर उनका लीडर ही सबसे बले भाग जाएगा तो कितमी देर लड़ेगा हमारे साथ जि सब्सक्राइब करने में और असान नहीं नहीं था तो वह लड़ने की सकती उनकी भी कम हुई और हमें उसका बनवेट मिला तो हम पोष्ट को करने में और असान नहीं लोः माईब करने में इच में जए हमेदा में, बालों कम पर आईफ़े जलत्सा हैं